दूर भगाओ और रातों रात मालामाल हो जाओ। कई बार लोग ऐसा महसूस करते हैं कि काफी मेहनत और प्रयत्न के बाद भी धन के आवागमन पर जैसे रोक सी लगी हो। कभी मेहनत के अनुसार आपको पैसे नहीं मिलते या फिर आया हुआ धन न जाने किस रास्ते निकल जाता है कि आपकी बदहाली कभी दूर ही नहीं हो पाती। आइए जानें कुछ ऐसे ही उपायों के बारे में जो दरिद्रता दूर करने में मददगार साबित हो सकते हैं। आप इन चीजों को अंधविश्वास भी कह सकते हैं, लेकिन हमारी संस्कृति में टोटकों को भी एक अहम स्थान प्रदान किया गया है। ऐसे में हम इस video में जानेंगे कि घर से दरिद्रता दूर करने के उपायों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस video को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। आइए अब जानते हैं घर से दरिद्रता दूर करने के उपायों के बारे में। नंबर एक, यदि काफी मेहनत के बावजूद घर में धन की कमी हो रही हो तो ऐसे में अपने घर के कैंपस में अनार के पेड़ लगाएं। यह आपको धन धान्य से परिपूर्ण करता है। नंबर दो, केले के पेड़ में जल चढ़ाएं। केवल गुरुवार ही नहीं बल्कि हर दिन केले के पेड़ में जल चढ़ाएं और घी का दिया जलाएं। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। नंबर तीन, घर में हमेशा समुद्री नमक का पोछा लगाना चाहिए, इससे भी दरिद्रता दूर रहती है। नंबर चार, खाते समय उत्तर की ओर मुंह हो। जब भी खाना खाने बैठें तो ध्यान रहे कि आप उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हों। इससे धन के साथ साथ आयु भी बढ़ती है। नंबर पांच, कमल के फूल की पूजा। लक्ष्मी जी की मन से पूजा करें और उन्हें कमल का फूल अर्पित करें। फिर इसी कमल के फूल को लाल कपड़े में लपेटकर अपनी तिजोरी में रखें तो फायदा होगा। नंबर छह, अक्षत रखें अपने पास। लक्ष्मी जी पर चढ़ाए गए अक्षत को छोटे से कागज के टुकड़े में बांधकर अपने पर्स में रखें। इससे कभी पैसों की कमी महसूस नहीं होगी। नंबर सात, तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाएं। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाने से लक्ष्मी मां का आशीर्वाद आप पर बना रहता है। घर में आर्थिक संपन्नता आती है।
नंबर आठ, पीपल के पेड़ की जड़ में पंचमुखी दिया। संध्या काल में पीपल के पेड़ की जड़ में पंचमुखी दिया जलाना चाहिए। ऐसा करना धन वृद्धि के लिए अति उत्तम माना जाता है। नंबर नौ, दक्षिणमुखी शंख की पूजा। लक्ष्मी गणेश की पूजा कर रहे हो तो वहां दक्षिणमुखी शंख भी रखें और उसकी भी पूजा करें। इसके बाद इस शंख को तिजोरी या सेफ में रखें तो यह फलदायक साबित होगा। नंबर दस, केसर और चंदन घिसकर एक सफेद कपड़े को उससे रंगें और इसे अपनी तिजोरी या फिर आप जहां अपने पैसे रखते हो वहीं बिछाकर रखें। लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। नंबर ग्यारह, भोजन करने से पहले कुत्ते या गाय के लिए एक रोटी निकाल दें। आपको कभी भी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। नंबर बारह, शुक्ल पक्ष की पंचमी को घर में श्री सूक्त की ऋचाओं के साथ आहुति देने से भी दरिद्रता दूर होती है। नंबर तेरह, महीने के पहले बुधवार को रात में कच्ची हल्दी की गांठ बांधकर भगवान कृष्ण को अर्पित करें। अगले दिन उसे पीले धागे में बांधकर अपनी दाहिनी भुजा में बांध लें। नंबर चौदह, शनिवार को अपने पलंग के नीचे एक बर्तन में सरसों का तेल रखें। अगले दिन उस तेल में उड़द की दाल के गुलगुले बनाकर कुत्तों और गरीबों को खिलाने से गरीबी दूर होती है और लक्ष्मी माता का आगमन होता है। नंबर पंद्रह, नाली के पास फिटकरी रखें। नाली के पास आप फिटकरी रखते हैं तो भी दरिद्रता घर से दूर होती है। दरअसल फिटकरी में नकारात्मक ऊर्जा को अपने में समाहित करने की शक्ति होती है। ऐसे में आप नाली के समीप फिटकरी का एक टुकड़ा रख दें और हर पंद्रह दिन में उसे बदल दें। नंबर सोलह, नाली के पास नजर उतारें। यदि घर के किसी सदस्य को नजर दोष हो गया है तो उसे दूर करने के जो उपाय आप कर रहे हैं वह घर में मौजूद नाली के पास ही करें। अच्छा होगा कि आप बाथरूम की नाली के पास जाकर व्यक्ति की नजर उतारें। ऐसा करने से नजर दोष तो दूर होगा ही, साथ ही यदि आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो यह समस्या भी कम हो जाएगी।
आप पर चढ़ा कर्ज भी उतर जाएगा और जो जातक कंगाली की कगार पर पहुंच चुके हैं वह भी अपनी परेशानियों से उबरने लगेंगे। वहीं अगर किसी की नजर दोष के कारण सेहत खराब हो गई है तो वह भी इस टोटके से ठीक होना शुरू हो जाएगी। नंबर सत्रह, नाली के पास कपूर रखें। कपूर को डोट शुक्र का प्रतीक माना गया है। यदि आप नाली के पास नियमित एक कपूर जलाते हैं तो घर की दरिद्रता दूर होती है। यह एक तरह से शुक्र को मजबूत बनाने का उपाय भी है। यदि शुक्र मजबूत रहेगा तो आपकी सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी और आपके घर में खुशियां आ जाएंगी। नंबर अठारह, गूलर की जड़ को कपड़े में लपेटकर चांदी के कवच में डालकर गले में पहनने से भी आर्थिक संपन्नता आती है। नंबर उन्नीस, अपनी तिजोरी में नौ लक्ष्मी कारक कौड़ियां और एक तांबे का सिक्का रखने से आपकी तिजोरी में धन हमेशा भरा रहेगा। नंबर बीस, नाली के पास नमक डालें। ऐसा माना जाता है कि नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करता है और घर में सकारात्मकता लाता है। घर की नाली से सबसे ज्यादा nakaratmakta का प्रवेश होता है। यदि आप घर की नाली में रोज रात में सोने से पूर्व सफेद नमक का एक घेरा बना देते हैं तो इससे आपके घर की सारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। आप रोज रात में सोने से पहले नाली को पानी से साफ करें और फिर सुखाकर सफेद नमक से घेरा बना दें। ऐसा करने से आपको जल्द ही अच्छे फल प्राप्त होना शुरू हो जाएंगे, साथ ही आपकी आर्थिक दशा में भी सुधार होगा। नंबर इक्कीस, नाली के पास दीपक रखना। नाली के पास दीपक नरक चौदस के दिन रखा जाता है। यह दीपक यम का दीपक होता है। यदि आपके घर में किसी की तबीयत खराब है तो आपको कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी कि धनतेरस वाले दिन यम के नाम पर विशेष दीपदान करना चाहिए। वैसे यम के लिए दीपदान आप हर त्रयोदशी के दिन करना चाहिए और गेहूं के आटे का चौमुखी दिया बनाकर उसमें तेल का दीपक जलाना चाहिए। अगर जानकारी अच्छी लगी तो video को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले। video देखने के लिए आपका धन्यवाद।